नमस्कार, Khabar Din Bhar के बुलेटिन में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज इस बुलेटिन में हम देखेंगे देश और दुनिया की वो तमाम बड़ी खबरें जो आज सुर्खियों में रही। भारत और चीन के सैनिकों के बीच एक बार फिर झड़प हो गई है। यह झड़प सिक्किम के नाकुला में तीन दिन पहले हुई थी। दरअसल चीनी सैनिक भारतीय क्षेत्र में घुसने की कोशिश कर रहे थे। इस दौरान भारतीय सैनिकों ने चीनी सैनिकों को रोका, जिसके बाद दोनों सेनाओं के बीच झड़प हो गई। इस झड़प में भारत के चार और चीन के बीस सैनिकों के घायल होने की खबर है। भारतीय सैनिकों ने चीनी सेना को खदेड़कर भागने पर मजबूर कर दिया। हालांकि अभी भी सीमा पर स्थिति तनावपूर्ण बनी हुई है। बता दें कि इस वक्त सिक्किम सीमा पर मौसम बहुत खराब है, उसके बावजूद भारतीय सैनिकों ने सीमा पर चौकसी बढ़ा दी है। इस बीच सीमा पर तनाव कम करने के लिए दोनों सेनाओं के अधिकारियों के बीच बैठक भी हुई थी, लेकिन उसका अभी तक कोई नतीजा नहीं निकला है। आम आदमी पार्टी के नेता राघव चड्ढा ने आज पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह को लेकर बड़ा बयान दिया। राघव चड्ढा ने कहा कि अमरिंदर सिंह उस कमेटी के सदस्य थे जिसमें कृषि कानून बनाने पर सहमति बनी थी। राघव चड्ढा ने आरोप लगाया कि तीनों कृषि कानूनों के पारित किए जाने के बारे में कैप्टन अमरिंदर सिंह को एक साल पहले ही पूरी जानकारी थी। राघव चड्ढा ने कहा कि कैप्टन साहब ने पंजाब के लोगों के साथ गद्दारी की है। चड्ढा ने आगे कहा कि मैं कैप्टन अमरिंदर सिंह को चुनौती देता हूं कि वे कोई एक सबूत पेश करें जिससे यह साबित हो सके कि कृषि कानूनों को लेकर गठित उच्चाधिकार समिति में उन्होंने कानूनों के विरोध में असहमति प्रकट की हो।
ये तीनों कानून इस आरटीआई में साफ हो जाता है कि ये तीनों कानून वो कानून है जिस पर इस हाई पावर्ड कमेटी में चर्चा हुई और कैप्टन अमरिंदर साहब इस हाई पावर्ड कमेटी के सदस्य थे। मैं आपको एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात अब आगे बताने जा रहा हूं और आप कैप्टन साहब से जाके पूछिएगा, जरूर पूछिएगा। कैप्टन साहब कहते हैं कि जी मुझे तो पता ही नहीं उस कमेटी में क्या बात हुई, कुछ फाइनेंशियल मैटर पे बात हुई जी, वित्तीय मामले थे, हमने मनप्रीत बादल को भेज दिया हमारे फाइनेंस मिनिस्टर को। ये जो डॉक्यूमेंट है जिससे मैं पढ़ रहा हूं, ये एक एक कमेटी के मेंबर को दिया गया। इसमें आखिर में लिखा है to convener and all members of committee, यानी कि सबको कॉपी भेजी गई। जब ये समिति बनी तो सबको इस डॉक्यूमेंट की कॉपी भेजी गई, यानी कि सातवें नंबर पर जिस व्यक्ति का नाम है, इस कमेटी का सदस्य जो है पंजाब सूबे के मानयोग मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह, उनको भी ये कॉपी भेजी गई।
उनको भी पता था कि कमेटी में क्या हो रहा है, उनको पता था कि क्या मसौदा बनाया जा रहा है, उनको पता था कि ये तीन काले कानून इस कमेटी में बनाए जा रहे हैं, लेकिन कैप्टन साहब चुप्पी साधे बैठे रहे, उन्होंने चूं तक नहीं करी।
आज देश भर में राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जा रहा है। इस अवसर पर पीएम ने कहा कि राष्ट्रीय मतदाता दिवस सुचारू रूप से चुनावों को आयोजित करके देश के लोकतांत्रिक ताने बाने को मजबूत करने में निर्वाचन आयोग के उल्लेखनीय योगदान की सराहना करने का अवसर है। बता दें कि निर्वाचन आयोग की स्थापना दिवस के मौके पर हर साल 25 जनवरी को राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि यह खास तौर पर युवाओं में मतदाता पंजीकरण को लेकर जागरूकता फैलाने का भी दिन है। 70 किलो ड्रग्स मामले में चल रही कार्रवाई में इंदौर पुलिस ने 15 लोगों को गिरफ्तार किया है। इंदौर के आईजीपी योगेश देशमुख ने बताया कि हमने कई आरोपियों को गिरफ्तार किया है जिनका संबंध एमडीएमए ड्रग्स केस से था। आईजीपी ने बताया कि पकड़े गए लोगों में से दो व्यक्ति वसीम खान और आयूब खान कुरैशी का संबंध मशहूर गायक गुलशन कुमार हत्याकांड और मुंबई उन्नीस सौ तिरानवे में हुए सीरियल ब्लास्ट से भी है। ये लोग अंडरवर्ल्ड के इशारे पर काम कर रहे थे।
पंद्रह लोग को गिरफ्तार किया जा चुका है। इसमें दो ऐसे व्यक्ति हैं जो एक नासिक के निवासी हैं और एक मुंबई के निवासी हैं। वसीम खान नाम के व्यक्ति हैं जो नासिक के निवासी हैं। किसी समय गुलशन कुमार जी का मर्डर केस हुआ था, उसमें ये अक्यूज रहे हैं, कोर्ट से बरी हो गए हैं। उसका इस केसेस में एमडीएमए ड्रग्स में इन्वॉल्वमेंट आया था, तो इनको अभी अरेस्ट किया गया है। इसी तरीके से आयुब कुरैशी नाम के व्यक्ति हैं जो मुंबई के निवासी हैं। मुंबई में सीरियल ब्लास्ट हुआ था 1993 में, उसमें ये अक्यूज रहे हैं। पाँच साल का इनको कन्विक्शन हुआ था, जेल काट के आए हैं और वर्तमान में ये पार्किंग व्यवस्था जो बांद्रा रेलवे स्टेशन है वहाँ पे वो देखते हैं, तो उनका भी लिंक इसमें आया है, इनको भी इसमें अरेस्ट किया गया है।
वहीं राष्ट्रीय मतदाता दिवस पर चुनाव आयोग ने मतदाताओं को एक तोहफा दिया है। अब मतदाता अपने वोटर कार्ड की पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकेंगे। अभी यह सुविधा नए वोटर्स को दी जाएगी और पुराने वोटर्स के लिए सुविधा फरवरी महीने से उपलब्ध होगी। नेशनल वोटर्स डे पर इलेक्शन कमीशन ने ई एपिक स्कीम शुरू की है। एपिक यानी इलेक्टोरल फोटो आइडेंटिटी कार्ड, इसके जरिए आप अपना वोटर आईडी कार्ड अपने मोबाइल में भी डाउनलोड कर पाएंगे। इसका प्रिंट भी लिया जा सकेगा। यह सुविधा शुरू होने के बाद वोटर आईडी का इंतजार नहीं करना पड़ेगा। वोटर लिस्ट में नाम शामिल होते ही इसे आसानी से डाउनलोड किया जा सकता है। वोटर इस कार्ड को प्रिंट कर सकते हैं, इसे लेमिनेट कर सकते हैं, इसे सहूलियत के हिसाब से डिजिटली स्टोर भी कर सकते हैं।
बहुजन समाज पार्टी की अध्यक्षा मायावती ने एक बार फिर तीनों कृषि कानूनों को वापस लेने की मांग दोहराई है। मायावती ने आज कहा कि किसानों की मांगों को ध्यान में रखते हुए नए कृषि कानूनों को वापस लेना चाहिए ताकि गणतंत्र दिवस पर कोई नई परंपरा न शुरू हो और न ही दिल्ली पुलिस की आशंका के मुताबिक कुछ गलत या कोई अनहोनी हो सके। बसपा अध्यक्ष मायावती पहले भी केंद्र सरकार से किसानों के हित में नए कृषि कानूनों को वापस लेने की मांग कर चुकी हैं। नेपाल में शनिवार को बड़ा राजनीतिक भूचाल देखने को मिला, जब देश के कार्यवाहक प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओली को ही नेपाल कम्युनिस्ट पार्टी से हटा दिया गया। इसी के साथ उनकी प्राथमिक सदस्यता भी रद्द कर दी गई है। इस बात की पुष्टि स्प्लिंटर समूह के प्रवक्ता नारायण काजी श्रेष्ठ ने की है। श्रेष्ठ ने कहा कि आज सेंट्रल कमेटी के बैठक में जो पेरिस डांडा में हुई, इस बैठक में केपी शर्मा ओली को पार्टी से निकालने का फैसला लिया गया है। फिलहाल ओली नेपाल कम्युनिस्ट पार्टी के साधारण सदस्य भी नहीं रहेंगे। बता दें कि नेपाली कम्युनिस्ट पार्टी के कानून के मुताबिक जो भी व्यक्ति पार्टी से अलग होकर नई पार्टी का गठन करेगा, उसे पार्टी से निकाला जा सकता है। दरअसल पीएम ओली ने अपनी अलग पार्टी बनाने की घोषणा की है, इसलिए उन्हें पार्टी से बाहर का रास्ता दिखा दिया गया है। अमेरिका में जो बाइडन प्रशासन ने ऊर्जा विभाग में अहम पदों पर चार भारतवंशियों को नियुक्त किया है। प्रशासन ने चीफ ऑफ स्टाफ के पद पर तारक शाह को नियुक्त किया है। शाह इस पद पर पहुंचने वाले भारतीय मूल के पहले अमेरिकी बन गए हैं। वहीं तान्या दास को विज्ञान से जुड़े मामलों के विभाग ऑफिस ऑफ साइंस का चीफ ऑफ स्टाफ बनाया गया है। Narayan Subramaniam office of general counsel में विधिक सलाहकार के पद पर नियुक्त हुए हैं और सूची तलाटी जीवाश्म ऊर्जा से संबंधित विभाग ऑफिस ऑफ फॉसिल एनर्जी में चीफ ऑफ स्टाफ नियुक्त की गई हैं। महाराष्ट्र के पूर्व मंत्री पंकजा मुंडे ने एक बार फिर ओबीसी जनगणना का मुद्दा उठाया है। पंकजा मुंडे ने कहा कि कुछ दिन में जनगणना होने वाली है, ऐसे में ओबीसी जातियों की भी जनगणना करनी चाहिए। इसे पता चलेगा कि किस समाज की ताकत कितनी है। इसी के साथ पंकजा मुंडे ने कहा कि महाराष्ट्र का अगला सीएम ओबीसी समाज से ही होना चाहिए। उन्होंने कहा कि जाति आधार पर अगर जनगणना होगी तो पिछड़ी जातियों के लिए योजना बनाने में मदद मिलेगी। इस बीच पंकजा मुंडे ने अपने चचेरे भाई धनंजय मुंडे के विवाद पर भी चुप्पी तोड़ते हुए कहा कि नैतिकता के आधार पर मैं इन बातों का समर्थन नहीं कर सकती। ऐसी घटनाओं का असर बच्चों के भविष्य पर पड़ता है। बता दें कि धनंजय मुंडे रेप के मामले में आरोपी हैं। और देश भर में पर्यावरण का खतरा बढ़ रहा है, हालांकि इसके लिए कई जागरूकता कार्यक्रम भी चल रहे हैं। राजस्थान के एक नागरिक आजकल पर्यावरण सुरक्षा का संदेश लेकर देश भर में यात्रा पर निकले हैं। बीकानेर के नोखा के रहने वाले भीखाराम चाहर अपनी साइकिल से यात्रा करते हुए प्रदूषण को कम करने के लिए लोगों को प्रेरित कर रहे हैं। आज चित्तौड़गढ़ पहुंचने पर थाना अधिकारी ने भीखाराम का सत्कार किया।
बता दें कि भिकाराम ने 4000 किलोमीटर का लक्ष्य लेकर साइकिल यात्रा प्रारंभ किया है। अब तक वे 22 जिलों की यात्रा कर चुके हैं। 6 दिसंबर को बीकानेर के कलेक्टर ने उनकी साइकिल यात्रा को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया था। आज के बुलेटिन में हमारे साथ इतना ही। आप देखते रहिए खबरों का नया अड्डा Tv1India. नमस्कार।
लेटेस्ट अपडेट और खबरों के लिए Tv1India को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें।